नौरत्न किचन में आपका स्वागत है मेरिना गुपता आपको चलेए आज अपने छठ पे बग्या पडे चलते हैं देखिआ छठ में क्या-क्या लगा हुआ है ये गुलाब है देखिए गुच्छावला गुलाब है और गुच्छा-गुच्छा में खिलता है ये और इधर पेखिल ऑख देखि इसमें अभी कली नहीं आया है कली आ आईगा अने का पॉजिशन में हैं कली अभी नहीं है कि इधर एक गुलाब देखिस में कली छोटा छुटा फूल लगा हुआ है चोटा साइज का फूल है और एक गुलाब इधर है चार तरह का गुलाब है इस अफेद गुलाब है देखें ये पेड़ ये सब दिखाने का मेरा मकसद है कि जैसे हम लोग दादी नानी का उमर का हो जाते हैं तो अकेले पड़ जाते हैं तो ये पेड़ पौधा हमारा शाथी बन सकता है इसमें टाइम पास किजे और इस देखें यहां टमाटर लगा हुआ है ये पौधा बीज इसका बीज घर में ही उगाये थे घर में ही इसको पौधा बनाए है ये टमाटर भी छोट छोटा लगा हुआ है इधर भी लगा हुआ दुसरा पौधा में भी, पाच्छे टमाटर इसमें भी लगा हुआ है, और इसको सहारा दिये हैं, बड़ा हो जा रहा है, तिसब डंटल से सहारा दिया हुआ है, लेखे, केरी बैग में लगा हुआ है, घर का जो आता है, ओनलाइन समान आता है, उसी का वेस्ट प्लास्टिक ह केरी बैग है, और इधर टमाटर है, देखिए इसमें ये टमाटर बजार से लाके लगाया गया है, इसमें देखिए फूल लग रहा है, जब इसमें फल लगेगा तो फिर वीडियो बनाएंगे, अभी इसमें फूल दे रहा है, पूरा यहां से वहां देखिए पूरा अलग अलग टाइम में लगाया गया है ताकि अलग अलग समय में फले एक साथ लगा देने से एक साथ फलने लगता है इसलिए आगे पीछे लगाया गया है इसमें मिर्चा है मिर्चा के चार पौधा है इसको तोडने से फैलता है फैल गया है इधर भी टवाटर है इसलिए पीछे लगाया गया गया है देखिये बैगन का पेड़ी पूराना पेड़ है इसमें भी बैगन लगा हुआ है तो इसका बहुत बैगन तोड़ चुके हैं, तो अभी पुराना हो गया पेड़, साइद अब फल लगे न लगे, देखिए यहां भी फल लगा हुआ है, इसमें भी फूल आ रहा है, इसमें भी फूल आ रहा है, यह ओनलाइन टेमाटर, चेरी टेमाटर मंगाये थें, इसका ब तो इसमें भी फूल आ रहा है, इसमें साइड में कद्धू दिया हुआ है, जोड़ा बड़ा होगा तो फिर इसको अलग जगह में लगाया जाएगा, तीन ठो कद्धू का पौधा है, यहां भी चेरी टेमाटर है, इसमें भी फूल आ रहा है, देखिए यह वरविना का और यहां पर सदा बहार है, यह सदा बहार है, देखिए इसके बगल में चेरी टेमाटर है, और यह गेंदा का फूल है, इसमें भी कली लग रहा है, यह गुडूल का फूल है, ओरेंज गुडूल है, देखिए कितना सुन्दर बड़ा सा खिला है, और यहां पर इसके बगल में देखिए पीला पीला गुडूल है अभी कली है खिला नहीं है देखिए यहां नीम्बू का पौधा है पहले इसका वीडियो हम डाले थे तो उसमें हम फल तोड़ते ही वे दिखाये थे वही पौधा अभी इसमें बहुत सारा फल छोटा छोटा आया है अभी छोटा है तो बड़ा होगा तो फिर इसका वीडियो बनाएंगे देखे पेड़ पौधा के साथ अगर अकेले पढ़ जाते हैं तो पेड़ पौधा के साथ रहने से अपना पंज ऐसा लगता है आजकल बच्चे मुब पौधा केशना आपन खती यह इस अबों पीजि रहते हैं तो अप पेड़ पौधा में बीजि रहें ताकि आपको अकेला ना लगे है अनुग तो देखिए कागजी निम्बू है इसको कागजी निमबू बोलते हैं यह सालोबर फलेंगा अब है श्म्स होग में आपकी चि होगी होगी तो इसंद पहुत फ kiri नने अफ़ाएं है than a है ज jetzt मैं फूल में लगा है दो इन में चार्षां सब्सक्तिन ने शागाएं है कंद भी फूल में पिदीव देविल नन्हें हमें केया तो इदर भी फूल अंदर दीखने रहा है, तो अब इसमें अभी फूल लग रहा है, फिर फल लगेगा तो, अभी छोटा गमला में लगाए हैं, बाद में इसको बर्शात में बड़ा गमला में कर देंगे, आज के लिए इतना ही है फिर मिलेंगे दुसरे वीडियो में और मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक सस्क्राइब करें ताकि मेरा मिहनत का फ़ल हमको मिले